हेलो दोस्तों, हम आज आपको C G P E T P P T pharmacy counselling 2023 की संपूर्ण जानकारी देंगे। दोस्तों, video स्टार्ट करने से पहले बता दूं कि अगर हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लें और ऐसे ही काउंसलिंग की जानकारी चाहते हैं तो जल्दी से जल्दी चैनल को subscribe तथा बेल आइकन को दबा दें, क्योंकि इसी प्रकार की जानकारी मिलती रहेगी। चलिए आगे चलते हैं।
के टेक्निकल कोर्सेज की ऑनलाइन कोर्सेज की नोटिफिकेशन देखने के लिए सबसे पहले
ब्राउज़र के सर्च बार में C G D T E लिखकर सर्च कर लेना है। जैसे सर्च के बटन को दबाने के बाद इस प्रकार की साइट खुलकर आपके सामने आ जाएगी। साइट को क्लिक करते ही टेक्निकल वेबसाइट एजुकेशन रायपुर की वेबसाइट खुल जाएगी। इस पेज के नीचे आने पर एडमिशन इन्फॉर्मेशन एक सेक्शन बना हुआ है, उसी के नीचे राइट साइड में मोर का बटन दिख रहा होगा, उसको क्लिक करना होगा। जैसे उसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार की इंफॉर्मेशन आ जाएगी। इसके बाद जैसे पहला लिंक को क्लिक करेंगे तो ऑनलाइन काउंसलिंग की वेबसाइट को डाउनलोड कर लेना होगा। डाउनलोड करते ही पूरी शेड्यूल डाउनलोड हो जाएगी और इस प्रकार की खुल कर आ जाएगी। सकते हैं पहले pharmacy, दूसरा डी pharmacy, तो बी pharmacy की काउंसलिंग के बारे में जान सकते हैं। M B A, M take, इसके साथ ही पॉलीटेक्निक इंजीनियरिंग की भी जितनी कोर्सेस है टेक्निकल, सभी की काउंसलिंग की शेड्यूल जानकारी देंगे। तो बात करते हैं बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी की कोर्सेज़ की। बात करें तो इंजीनियरिंग, डिप्लोमा, पॉलीटेक्निक, इन सभी की ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की डेट है 11 अगस्त से 15 अगस्त से स्टार्ट हो रहा है, जिसमें रजिस्ट्रेशन फॉर्म भर पाएंगे। कैंडिडेट का रजिस्ट्रेशन होगा उसका अलॉटमेंट लेटर है 17 अगस्त को जारी कर दिया जाएगा। जिन जिन कैंडिडेट का सिलेक्शन होगा उसको 18 अगस्त से लेकर 21 अगस्त के बीच एडमिशन लेना होगा। और सेकेंड राउंड की रजिस्ट्रेशन 22 अगस्त से 26 अगस्त तक ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं तथा इसके पहले रजिस्ट्रेशन कर लिए हैं तो प्रेफरेंस यानी प्राथमिकता क्रम से सुधार भी कर सकते हैं। इसके बाद सेकेंड राउंड की अलॉटमेंट लिस्ट है वह 29 अगस्त को जारी होगा। इसके बाद जिन जिन कैंडिडेट का सिलेक्शन होगा वह 31 अगस्त से लेकर 4 सितंबर के बीच कॉलेज जाकर एडमिशन ले लेना है। थर्ड राउंड की काउंसलिंग है वह है 9 सितंबर से 11 सितंबर को रजिस्ट्रेशन करना होगा।
तथा मेरिट लिस्ट तेरह सितंबर को जारी हो जाएगा तथा प्रवेश की प्रक्रिया वह चौदह सितंबर से पंद्रह सितंबर तक चलेगा, जो इस प्रकार है। अब बात करें pharmacy जैसे कोर्स की तो वह डेट देख सकते हैं। Pharmacy की रजिस्ट्रेशन चौदह अगस्त चौदह अगस्त से अट्ठारह अगस्त तक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म भर पाएँगे और इसकी पहली अलॉटमेंट लिस्ट है वह इक्कीस अगस्त को जारी कर दिया जाएगा। तथा जिन जिन कौन जिन जिन कैंडिडेट का अलॉटमेंट सिलेक्शन होगा उस उनका 22 से 25 अगस्त के बीच अपने संस्था अलॉटमेंट संस्था में अलॉटमेंट मिल जाएगा और वह अगस्त से 30 अगस्त के बीच फॉर्म भर पाएँगे और इसका अलॉटमेंट एक सितंबर को जारी हो जाएगा, जिसमें दो से पाँच सितंबर के बीच अपने संस्था में जाकर एडमिशन लेना होगा। और बात करें थर्ड राउंड की तो काउंसलिंग 9 सितंबर से 11 सितंबर को काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगा, जिसमें काउंसलिंग कर लेना होगा तथा इसका मेरिट लिस्ट तेरह को जारी हो जाएगा। वहीं बात करें एडमिशन की तो 14 सितंबर से 15 सितंबर के बीच जाकर कॉलेज में एडमिशन ले तथा इसके नीचे आएँगे तो pharmacy इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी कोर्स की एंट्री के थ्रू पूरी जानकारी दी गई है। लेटरल एंट्री के थ्रू एडमिशन लेना चाहते हैं तो यह पूरी शेड्यूल देख सकते हैं। इसके बाद नीचे दिए गए निर्देश को ध्यान से पढ़ सकते हैं। जैसे काउंसलिंग के बारे में कुछ निर्देश दिया गया है, जैसे आप काउंसलिंग फॉर्म भरते भरेंगे और अलॉटमेंट लेटर जारी हो जाता है तो आपको जो भी कॉलेज मिल मिला होगा वहाँ जाकर आपको सारी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा लेना होगा। अगर आपका सारा डॉक्यूमेंट सही है तो फीस लेकर एडमिशन दे दिया जाएगा। इसीलिए सारा डॉक्यूमेंट रेडी कर लेना है।
क्या क्या लगेगा अगली video में बता दिया जाएगा। चैनल को लाइक, शेयर एंड subscribe जरूर करें प्लीज़। धन्यवाद।